Hello students, last class के अंदर हमने जो है वैट के अंदर इंक्लूसिव वैट और एक्सक्लूसिव वैट के ऊपर बात करी थी। आज के कॉन्सेप्चुअल वीडियो के अंदर हम वैट के टी अकाउंट के फॉर्मेट के ऊपर बात करेंगे कि वैट के टी अकाउंट के फॉर्मेट में क्या चीज़ें होती हैं। सबसे पहले वैट के टी अकाउंट के अंदर क्रेडिट साइड पे ओपनिंग बैलेंस यानी कि वैट के अकाउंट का जो आपका प्रीवियस कोई बैलेंस चल रहा होगा H M revenue and custom department के पास, तो वो क्रेडिट साइड पे आप ओपनिंग बैलेंस लिखेंगे। फिर during the particular period of time जितनी भी आपने परचेजेस के ऊपर वैट दिया है, जितना भी आपने परचेजेस के ऊपर वैट दिया है वो सारा आपका जो है डेबिट साइड पर रिकॉर्ड किया जाएगा। उसी पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के अंदर आपने जितनी भी सेल्स करी है तो उस सेल्स के ऊपर जितना भी वैट आपने कलेक्ट किया है तो उस वैट के अमाउंट को आप क्रेडिट साइड पे डालोगे। यानी ओपनिंग बैलेंस आपके पास क्रेडिट साइड पर आ गया, वैट जो है परचेजेस के ऊपर, इसको आप इनपुट भी लिख सकते हैं। इनपुट का मतलब है परचेजेस के ऊपर जो वैट दिया है उसको डेबिट साइड पर लिखा जाता है, और आउटपुट यानी कि सेल्स जो है उसको आउटपुट भी लिख सकते हैं और वो क्रेडिट साइड पे लिखा जाएगा उसका अमाउंट। और पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम के अंदर अगर आपने कुछ ड्यूरिंग द ईयर जो है, during the period of time जो है आपने वैट की कुछ पेमेंट करी है H M revenue custom department को, तो वो आपकी पेमेंट जो है वो क्रेडिट साइड पे, डेबिट साइड पर आ जाएगी बैंक के नाम से। और इसके बाद आप जो है वैट का एंडिंग बैलेंस फाइंड आउट करोगे। अगर आप इसके फॉर्मेट को देखो तो ओपनिंग बैलेंस क्रेडिट साइड पर, इनपुट परचेजेस जो है वैट डेबिट साइड पे, आउटपुट सेल्स के ऊपर वैट क्रेडिट साइड पे, पेमेंट जो करिए बैंक के नाम से वो डेबिट साइड पे, और फिर आप फुटिंग बैलेंसिंग करेंगे तो वैट के अकाउंट का बैलेंस आ जाएगा। याद रखिएगा वैट के अकाउंट का अगर क्रेडिट साइड पे बैलेंस आ रहा है तो इसका मतलब ये amount owed to H M revenue and custom department, यानी आपको अमाउंट जो है पे करना है H M revenue and custom department को। और अगर आपके वैट के अकाउंट का बैलेंस सीडी या बीडी जो है डेबिट साइड पे एबनॉर्मल कंडीशन हो जाए, इसका मतलब यह है कि आपको वैट का अमाउंट जो है वो बाकायदा रिसीव करना है H M revenue and custom department से। आपको H M revenue custom department से जो है वो वैट का अकाउंट रिसीव करना है। तो ये आपके पास दो कंडीशन होती हैं, होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही काफ़ी है, नेक्स्ट वीडियो में इससे आगे बात करेंगे। Thank you.